अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन 11। क्वेश्चन 11 में हमें ये मैट्रिक्स गिवन है एंड इसका इनवर्स निकालना है। निकाल देंगे। जो हमारी मैट्रिक्स गिवन होती है उसको हम ए मान लेते हैं एंड हमारा इनवर्स का फॉर्मूला क्या होता है, A inverse is equal to one by determinant of A into adjoint A. सबसे पहले क्या करेंगे, डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल देंगे, फिर एडजॉइंट ऑफ ए निकाल देंगे, फिर उन दोनों को इस वाले फॉर्मूले में डाल देंगे, हमारा ए इनवर्स आ जाएगा। सबसे पहले अब डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालते हैं। Determinant of A is equals to 1 0 0 0 0 cos alpha sine alpha sine alpha minus cos alpha. अब इसको एक्सपेंड कर दो किसी भी रो या किसी भी कॉलम के अलोंग। इस वाले कॉलम के अलोंग कर दें, कर देते हैं। आप चाहो तो इस वाली रो के अलोंग भी कर सकते हो, दोनों से इजी रहेगा क्योंकि दोनों में दो जीरो आ रही है ना, तो हमारी कैलकुलेशन कम हो जाएगी बस, और कुछ नहीं है। कॉलम वन के अलोंग एक्सपेंड कर रहा हूँ, एक्सपेंडिंग अलोंग कॉलम वन कर दो बस इसको एक्सपेंड। क्या आ जाएगा, determinant of A is equals to column one का पहला एलिमेंट वन है, देन फिर डिटर्मिनेंट का साइन वन को देखो इस वाली रो में है एंड इस वाले कॉलम में है, जो हमारा वन है इस वाली रो में है एंड इस वाले कॉलम में है। चार एलिमेंट्स कौन से बचे, ये चार बचे, इन चारों को डिटर्मिनेंट में डाल दो यहाँ पे। Cos alpha sine alpha sine alpha minus cos alpha, इनका डिटर्मिनेंट निकाल देंगे। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, प्लस जीरो, देन फिर प्लस जीरो ही हो जाएगा क्योंकि नेक्स्ट एलिमेंट हमारा जीरो है, उसके नेक्स्ट एलिमेंट भी जीरो है, कैलकुलेशन कम होगी। अब इसको खोल दो, डिटर्मिनेंट ऑफ ए आ गया हमारा minus cos square alpha then minus sine square alpha, इतना हमारा आ गया। अब मैंने देखा दोनों में देखो माइनस साइन कॉमन है, अगर मैं माइनस साइन कॉमन ले लेता हूं तो मेरा क्या बन जाएगा, cos square alpha plus sine square alpha बन जाएगा। और इसका मुझे फॉर्मूला पता है, sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन होता है हमारा, तो इसकी जगह मैं वन लिख दूंगा। Determinant of A is equal to क्या आ गया, माइनस का, इसकी जगह वन लिख दिया मैंने, दैट्स इट। अब देखो जो हमारा डिटर्मिनेंट आया वो नॉट इक्वल टू जीरो आया ना, हेंस हमारा इनवर्स एग्जिस्ट करता है। अगर हमारा determinant of A is equal to zero आता तो हम यहीं पे छोड़ देते, डिटर्मिनेंट ऑफ ए जब भी जीरो आए तो हमारा इनवर्स एग्जिस्ट करता ही नहीं है। तो करते हैं अब इसको आगे, यहाँ पे लिख देंगे hence ए इनवर्स डज एग्जिस्ट, मतलब हमारा ए इनवर्स एग्जिस्ट करता है। हमारा अब डिटर्मिनेंट ऑफ ए तो निकल गया, अब बारी है एडजॉइंट ऑफ ए निकालने की। एडजॉइंट ऑफ ए निकाल देते हैं। एडजॉइंट ऑफ ए होता क्या है, जो हमारे कोफैक्टर्स आते हैं उनकी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज। इट मींस कोफैक्टर वाली मैट्रिक्स का ट्रांसपोज। तो सबसे पहले हमें अब कोफैक्टर्स चाहिए होंगे, कोफैक्टर्स निकाल देते हैं। ए वन वन निकालो सबसे पहले, A one two, A one three, आ रहा है ना स्क्रीन में, आ रहा है, सही है। Then A two one, two two, two three, A three one, A three two, then A three three, निकाल दो सारे। सबसे पहले फर्स्ट एलिमेंट का कोफैक्टर निकालते हैं। यहाँ पे देख लो मैट्रिक्स में फर्स्ट एलिमेंट हमारा ये है, कौन सी रो में है, इस वाली रो में एंड इस वाले कॉलम में है। चार एलिमेंट्स कौन से बचे, ये चार, इनको डिटर्मिनेंट में डाल दो। जो चार बचे इनको जैसे मैंने यहाँ पे डिटर्मिनेंट में डाल दिया, अब इसको सॉल्व कर दो, क्या आ जाएगा, माइनस कॉस स्क्वायर अल्फा, यही चीज आएगी ना देखो जो हमने यहाँ पे किया, minus cos square alpha minus sine square alpha, इसका इससे मल्टीप्लाई, देन माइनस इसका इससे मल्टीप्लाई, ये चीज आ जाएगी minus cos square alpha minus sine square alpha, फिर हम माइनस कॉमन ले लेंगे, यही आ जाएगा माइनस का वन। तो ए वन वन क्या आ गया हमारा, माइनस का one. Then A one two निकालो, जो हमारा सेकंड एलिमेंट है उसकी ये वाली रो है एंड कॉलम ये वाला है, चार एलिमेंट्स कौन से बचे, zero zero sine alpha minus cos alpha, निकाल दो इसका, जीरो माइनस जीरो, ये हमारा जीरो ही आ गया। देन ए वन थ्री निकालो, जो हमारा थर्ड एलिमेंट है उसकी रो ये है, कॉलम ये है, इन चारों का क्या आ जाएगा determinant, zero minus zero, zero ही आ जाएगा। देन नेक्स्ट वे आओ इस पे, इसकी रो देखो ये वाली है, रब कर देता हूँ अच्छे से समझ आएगा। इसकी रो देखो ये वाली है, कॉलम ये वाला, चार एलिमेंट्स कौन से बचे, this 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 and this, निकाल दो इनका डिटर्मिनेंट, इसको इससे मल्टीप्लाई कराएंगे जीरो माइनस इसको इससे मल्टीप्लाई कराएंगे ये भी जीरो आ रहा है, zero. Then A two two निकालो इस वाले एलिमेंट का, ये वाला एलिमेंट इस वाली रो में है, इस वाले कॉलम में है, चार एलिमेंट्स कौन से बचे, one zero zero minus cos alpha, इनका निकाल दो क्या आ जाएगा, minus cos alpha into one minus cos alpha minus zero, इनका इनका मल्टीप्लाई जीरो हो जाएगा। तो क्या आ गया हमारा माइनस का कॉस अल्फा।
देन इसका निकालो, इस वाली रो में, इस वाले कॉलम में है, then sine alpha minus zero हो जाएगा, साइन अल्फा हो गया। देन ए थ्री वन निकालो, इसका रब कर देता हूँ ताकि अच्छे से समझ आए। इस वाली रो में, इस वाले कॉलम में चार एलिमेंट्स कौन से बचे, ये चार, तो इनको कर दो sine alpha into zero, zero minus, इन दोनों का भी मल्टीप्लाई जीरो ही आ रहा है, तो यहाँ पे भी हमारा जीरो ही आ गया। देन इसका निकालो, इस वाली रो में है ये, इस वाले कॉलम में है, चार एलिमेंट्स कौन से बचे, one zero zero sine alpha, तो क्या आ जाएगा sine alpha into one sine alpha minus zero, तो साइन अल्फा आ गया यहाँ पे। देन ए थ्री थ्री निकाल दो, ये वाला एलिमेंट इस वाली रो में, इस वाले कॉलम में, चार एलिमेंट्स हमारे ये चार बचे, तो क्या आ जाएगा cos alpha minus zero, cos alpha आ गया। अभी हमारे ये कोफैक्टर्स यहाँ पे खत्म नहीं हुए, इसके बाद हमें साइंस लगाने होते हैं, एंड साइंस लगाने मैंने आपको बताया मैं, जो हमारे ये चार एलिमेंट्स हैं, ये वाला, ये वाला, ये वाला और ये वाला, इनके आगे माइनस का साइन होता है बस, इसके आगे, इसके आगे, इसके आगे और इसके आगे। अब बेसिकली आप माइनस जीरो लिखो या जीरो लिखो, बात तो एक ही है, तो आप यहाँ से हटा भी सकते हो, यहाँ से भी हटा सकते हो, पर आप यहाँ से और यहाँ से नहीं हटा सकते, ये ऐसे कैसे रहेंगे। तो बस अब कर दो, एडजॉइंट ऑफ ए आ गया हमारा, adjoint of A is equals to जो हमारे कोफैक्टर्स आए हैं उनको मैट्रिक्स में डाल दो एक, और फिर उसका ट्रांसपोज कर देना, minus one zero zero, then zero minus cos alpha, then minus sine alpha, then zero minus sine alpha, then cos alpha. अब इसका ट्रांसपोज कर दो, is equals to minus one zero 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 minus cos alpha, then minus का sine alpha, then zero minus का साइन अल्फा कॉस अल्फा। ये हमारा एडजॉइंट ऑफ ए आ गया। बस अब एडजॉइंट ऑफ ए को एंड डिटर्मिनेंट ऑफ ए को इस वाले फॉर्मूले में पुट कर दो, क्वेश्चन खत्म हमारा। A inverse is equals to one by determinant of A की जगह क्या लिख रहा हूँ, माइनस वन, ये वाला, ठीक है। देन एडजॉइंट ऑफ ए की जगह ये वाली हमारी मैट्रिक्स, जो हमारा एडजॉइंट ऑफ ए आया, minus one zero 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 minus का कॉस अल्फा माइनस का साइन अल्फा देन माइनस का sine alpha then cos alpha.
अब यहाँ पे छोड़ना चाहो यहाँ भी छोड़ सकते हो तो भी हंड्रेड परसेंट राइट है। अब देखो ज़्यादा अच्छा क्या लगेगा, वन बाय माइनस वन क्या होता है हमारा, माइनस वन होता है, ये चीज़ हमारी माइनस वन है, माइनस वन का अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा ना, करा देते हैं। माइनस वन का जब मैं अंदर मल्टीप्लाई कराऊंगा तो ये सारे पॉजिटिव के हो जाएंगे, जितने भी नेगेटिव के हैं। क्या हो जाएगा, ये माइनस वन है, ये वन रह जाएगा, जीरो ऐसे का ऐसे, जीरो ऐसे का ऐसे, ये वाला जीरो भी ऐसे का ऐसे, ये भी ऐसे का ऐसे, minus cos alpha cos alpha हो जाएगा, minus sine alpha sine alpha हो जाएगा। जब इनमें सब में मैं माइनस वन का मल्टीप्लाई कराऊंगा तो ये सारे पॉजिटिव के हो जाएंगे। बस एक यही है जो कॉस अल्फा, ये माइनस का कॉस अल्फा हो जाएगा, ये साइन अल्फा हो जाएगा प्लस का। दैट्स इट, क्वेश्चन खत्म हमारा। दैट्स इट। एंड गाइस अगर आप चेक करना चाहते हो ना कि जो आपका ये इनवर्स आया है ये सही आया है या नहीं आया, अगर आप ऐसे चेक करना चाहते हो तो हम पता है कैसे चेक कर सकते हैं। जो हमारी ये वाली मैट्रिक्स है ना, ए वाली, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करा दो, ये हमारा ए इनवर्स है, ए को ए इनवर्स के साथ मल्टीप्लाई करा दो, हमेशा आई आंसर आएगा, मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स हमारा आंसर आएगा। देखो ऐसा क्यों हुआ, मैं आपको याद कराता हूँ पुराना कंसेप्ट। जैसे देखो मैं अभी नॉर्मल मैथमेटिक्स की बात कर रहा हूँ, मैट्रिक्स की डिटर्मिनेंट्स की बात कर ही नहीं रहा एक सेकंड के लिए। जैसे देखो हम जब पहले क्लास टेंथ, क्लास इलेवंथ में, क्लास नाइन्थ में पढ़ते थे, जैसे हमारा ऐसे लिखा होता था एक्स इनवर्स, इसका मतलब क्या होता था वन बाय एक्स। अगर मेरा एक्स की पावर माइनस टू लिखा होता, इसका क्या मतलब होता, याद करके बताना अच्छे से सोच के, इसका मतलब होता है वन बाय एक्स स्क्वायर। अगर एक्स की पावर माइनस थ्री लिखा होता, इसका मतलब क्या होता है वन बाय एक्स का क्यूब। जो हमारी ये पावर होती है ना, नीचे जाके पॉजिटिव हो जाती है एंड ऊपर वन लग जाता है। ऐसी एक्स की पावर माइनस फोर क्या होगा, वन बाय एक्स की पावर फोर। ये चीज और ये चीज सेम होती है, ये चीज और ये चीज भी सेम होती है, ये चीज एंड ये चीज भी सेम होती है। सिमिलरली ये और ये भी सेम होता है। अब देखो अगर मैं आपको बोलूं एक्स इनवर्स इंटू में एक्स कराओ, एक्स इनवर्स मल्टीप्लाई एक्स कराओ, तो क्या आएगा हमारा आंसर? आप लिखोगे ये वाला एक्स ऐसे कैसी, जो एक्स वाला इनवर्स है इसको आप ऐसे लिख दोगे, इसकी जगह वन बाय एक्स लिख दोगे एंड एक्स से एक्स कट जाएगा, तो इज इक्वल टू हमारा आंसर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा ना। ऐसे कर देंगे। जैसे अगर हमारा होता यहाँ पे टू होता, इंटू में हम कराते टू इंटू टू की पावर माइनस वन, मतलब टू का इनवर्स, तो हम क्या करते टू को ऐसे कैसे लिखते और जो हमारा ये टू इनवर्स है इसको क्या करते वन बाय लगाया, देन ये टू की पावर माइनस वन है ना, नीचे जाके टू की पावर वन हो जाएगी। मतलब ये चीज लिखो चाहे ना लिखो, बात तो एक ही होती है ना, तो मैंने टू लिख दिया, तो ये मेरा टू से टू कैंसिल हो गया, is equal to one answer आ गया। इतना कंसेप्ट सबको समझ आ गया ना। अब सिमिलरली जैसे मेरी कोई मैट्रिक्स है ए, इसको मैं इसके इनवर्स से मल्टीप्लाई कराऊं। अब मैं मैट्रिक्स की बात कर रहा हूँ, नॉर्मल मैथमेटिक्स की बात नहीं कर रहा। जब मैं किसी मैट्रिक्स को उसके इनवर्स के साथ मल्टीप्लाई कराऊं, ए इंटू में ए इनवर्स कराऊं, तो मेरा आंसर क्या आना चाहिए? अब मैं मैट्रिक्स की बात कर रहा हूँ, जब मेरा नॉर्मल मैथमेटिक्स चल रही थी तो उसमें तो आंसर वन आता है। और मैंने आपको क्या बताया, जो हमारी मैट्रिक्स होती है, मैंने आपको ये चीज पहले भी बताई हुई है, जो हमारी मैट्रिक्स होती है, डिटर्मिनेंट्स होते हैं ना, उसमें वन जैसा कुछ नहीं होता, उसमें वन हम आइडेंटिटी मैट्रिक्स को कहते हैं। इट मीन्स इसका इसका मल्टीप्लाई क्या आएगा, आई आएगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगी। तो दैट्स इट, ये हमारा तरीका है देखने का कि हमारा जो इनवर्स आया है वो सही आया है या नहीं आया। आप इस वाली मैट्रिक्स को इसके साथ मल्टीप्लाई करा के देख सकते हो, ए इंटू में ए इनवर्स करा के देख लो, हमेशा इज इक्वल्स टू आई आएगा। अगर आपको चेक कराना है तो, नहीं तो आप यहीं पे छोड़ दो बस आंसर, हंड्रेड परसेंट राइट है हमारा। दैट्स इट। तो क्वेश्चन इलेवंथ हो गया हमारा कंप्लीट। अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन ट्वेल्व। क्वेश्चन ट्वेल्व क्या कह रहा है, let A is equals to this matrix and B is equals to this, verify that A B का इनवर्स इज इक्वल्स टू होता है B inverse into A inverse के। अब देखो, क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले ना थोड़ा सा इमेजिन करो, हमेशा ऐसे किया करो, क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा इमेजिन किया करो कि हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। मैंने देखा मुझे ए वाली मैट्रिक्स गिवन है, बी वाली मैट्रिक्स गिवन है, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करा देता हूं, मेरा ए बी आ जाएगा। मुझे ए वाली मैट्रिक्स गिवन है, बी वाली मैट्रिक्स गिवन है, इन दोनों का मल्टीप्लाई कराएंगे, ए बी आ जाएगा। फिर इसका मैं इनवर्स निकाल दूंगा, ए बी का इनवर्स निकाल दूंगा, तो मेरा एल एच एस वाली साइड तो आ गई, एल एच एस मेरा आ गया ऐसे करके। सिमिलरली आर एच एस निकाल देंगे हम। क्वेश्चन ट्वेल्व से पहले हमने इतने सारे क्वेश्चन किए हैं इनवर्स निकालने के। बी हमें गिवन है, बी का भी इनवर्स निकाल देंगे, ए हमें गिवन है, ए का भी इनवर्स निकाल देंगे, फिर दोनों को मल्टीप्लाई करा देंगे दोनों के इनवर्स को, B inverse into A inverse, ऐसे हमारा आर एच एस भी आ जाएगा। फिर दोनों को इक्वल वेरीफाई करवा देंगे हम। करते हैं देखो, सबसे पहले आर एच एस निकाल देते हैं, फिर एल एच एस निकाल देंगे, जैसे मर्जी कर सकते हो, आपकी मर्जी है। मैं सबसे पहले आर एच एस निकाल रहा हूँ। आर एच एस निकालने के लिए मुझे क्या चाहिए, बी इनवर्स और ए इनवर्स दोनों की वैल्यू चाहिए। तो सबसे पहले बी इनवर्स निकालते हैं एंड ए इनवर्स निकालते हैं। क्या आ जाएगा, निकाल दो, इन दोनों के इनवर्स निकालने हैं हमें, A inverse and B inverse, ये दोनों निकालना है। फॉर्मूले लिख दो सबसे पहले इनके, one by determinant of A multiply by adjoint of A. B inverse का क्या हो जाएगा, one by determinant of B हो जाएगा ना, ए लिख रहा हूं गलती से, one by determinant of B into adjoint of B.
अब हमें बेसिकली क्या क्या चाहिए? एक तो हमें डिटर्मिनेंट ऑफ़ ए चाहिए एडजॉइंट ऑफ़ ए चाहिए। ये दोनों निकल गए, फिर इस वाले फॉर्मूले में डाल देंगे, हमारा ए इनवर्स आ जाएगा। सिमिलरली हमें एडजॉइंट ऑफ़ बी भी चाहिए एंड डिटर्मिनेंट ऑफ़ बी भी चाहिए, फिर ये दोनों मिल जाएँगे, इस वाले फॉर्मूले में डाल देंगे तो हमारा बी इनवर्स आ जाएगा। तो निकालते हैं ये सब। सबसे पहले डिटर्मिनेंट ऑफ़ ए निकालो। क्या आ जाएगा? Is equals to five three ज़ा फिफ्टीन माइनस सेवन टू ज़ा फोर्टीन is equals to क्या आ गया? One. Determinant of A is equals to one आ गया हमारा। अब एडजॉइंट ऑफ़ ए निकाल दो। अब एडजॉइंट ऑफ़ ए निकालने का हमें शॉर्टकट पता है। जब भी हमारी टू बाई टू वाली मैट्रिक्स होती है तो हमारा शॉर्टकट काम आ जाता है ना। शॉर्टकट यूज़ करते हैं। इन दोनों के साइन चेंज होते हैं। इन दोनों को आपस में इंटरचेंज करते हैं। साइन चेंज और इसको इंटरचेंज। ठीक है? कर दो। इन दोनों के साइन चेंज करो। Adjoint of A is equal to इन दोनों के साइन चेंज कर दो। ये सेवन है तो ये माइनस का सेवन हो जाएगा। ये टू है तो ये माइनस का टू हो जाएगा। और इन दोनों एलिमेंट्स को थ्री और फाइव को आपस में इंटरचेंज कर दो। फाइव ऊपर थ्री नीचे चला जाएगा। दैट्स इट ये हमारा एडजॉइंट ऑफ़ ए आ गया। सिमिलरली डिटर्मिनेंट ऑफ़ बी निकालो। Determinant of B is equal to आ जाएगा सिक्स नाइन से फिफ्टी फोर माइनस सेवन एट जा fifty six is equal to क्या आ गया? माइनस टू तो determinant of B is equal to minus two आ गया हमारा। एडजॉइंट ऑफ़ बी निकाल दो। एडजॉइंट ऑफ़ बी क्या हो जाएगा? इन दोनों को, इन दोनों के साइन चेंज करो और इन दोनों को आपस में इंटरचेंज कर दो। साइन चेंज इंटरचेंज माइनस का सेवन हो जाएगा ये और ये माइनस का एट हो जाएगा। साइन पलट दिए हमने इनके। देन इनको आपस में इंटरचेंज कर दो। नाइन सिक्स दैट्स इट ये हमारा एडजॉइंट ऑफ़ बी आ गया। अब इन दोनों को यहाँ पे डाल दो एंड इन दोनों को यहाँ पे डाल दो। आ जाएगा हमारा inverse A inverse is equal to क्या आ गया? One by determinant of A क्या है? One into adjoint of A five minus seven minus two three then B inverse क्या आ जाएगा? One by determinant of B क्या है? माइनस टू इंटू एडजॉइंट क्या है हमारा? ये nine minus eight minus seven six that's it इतना तो अभी तक आपको सबको समझ आ गया होगा। ए इनवर्स देखो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा? ये तो वन ही है ना? तो ये चीज़ हमारी ऐसे कैसे लिख दी मैंने? Five minus seven minus two three अब देखो मैंने देखा, मुझे B inverse into A inverse कराना है। मतलब इन दोनों का मल्टीप्लाई कराना है, इन दोनों मैट्रिक्स का। तो मैं क्या करता हूँ, जो ये वन बाई माइनस टू है, इसको भी अंदर मल्टीप्लाई करा देता हूँ, क्योंकि ये बाहर ऐसे दिक्कत करेगा।
जब मैं इसको अंदर मल्टीप्लाई करा दूँगा तो मेरी एक मैट्रिक्स बन जाएगी ना पूरी है, फिर इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करा दूँगा, इजीली हो जाएगा। तो इसको अंदर मल्टीप्लाई करा रहा हूँ मैं, क्या आ जाएगा? Minus nine by two, then ये फोर हो जाएगा, देन ये सेवन बाई टू हो जाएगा, देन ये कितना हो जाएगा? माइनस का थ्री। दैट्स इट. ये मेरी बी इनवर्स वाली मैट्रिक्स आ गई। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई कराना इजी हो जाएगा थोड़ा। B inverse into A inverse करवा दो, B inverse multiply by A inverse is equals to क्या आ जाएगा? बी इनवर्स वाली मैट्रिक्स लिखो, minus nine by two, four, seven by two, then three minus का मल्टीप्लाई बाय ए इनवर्स वाली मैट्रिक्स लिख दो। इन दोनों का बस मल्टीप्लाई कराना है। मल्टीप्लाई तो आप सबको कराना आता ही है, पूरी मैट्रिक्स का चैप्टर कराया हम। अगर अभी भी मल्टीप्लाई नहीं कराना आता फिर तो दिक्कत है भाई बहुत ज़्यादा, मैट्रिक्स कर लेना पीछे जाके। इन दोनों का अब हम मल्टीप्लाई कराएँगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा? मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, अब आप मल्टीप्लाई तो करा ही सकते हो ना, क्योंकि टाइम वेस्ट होगा अगर मैं बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई कराऊंगा तो। क्या आ जाएगा? Minus sixty, minus sixty one by two, eighty seven by two, forty seven by two, then sixty seven by two. ये आ गया हमारा दोनों का मल्टीप्लाई, मतलब B inverse into A inverse हमारा ये आ गया। दैट्स इट. अब हम निकालते हैं ए बी का इनवर्स, जो हमारा ये वाला ना एल एच एस वाला पार्ट, इसका निकालते हैं ए बी का इनवर्स। ए बी का इनवर्स निकालने के लिए हमें क्या पता होना चाहिए? सबसे पहले ए बी भी तो पता होना चाहिए ना, तभी तो उसका इनवर्स निकालेंगे। तो सबसे पहले ए बी निकालते हैं। जो हमारी ए वाली मैट्रिक्स है, इधर कर लेता हूँ थोड़ा, जो हमारी ए वाली मैट्रिक्स है उसको मल्टीप्लाई करा दो इससे। A B is equals to three seven two five multiply by six eight seven nine. इन दोनों को जब हम मल्टीप्लाई कराएँगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा? Sixty seven eighty seven and forty seven sixty one. ये हमारा आंसर आ गया जब हम इन दोनों का मल्टीप्लाई कराएँगे। ठीक है, अब हमारा ए बी तो निकल गया, ए बी हमारा निकल गया। ये मैंने जगह इसलिए छोड़ी है, कई बच्चों को लग रहा होगा कि सर आपने जगह क्यों छोड़ी है। मैंने ये जगह इसलिए छोड़ी है क्योंकि जब मैं आपको सारे नोट्स प्रोवाइड करवाऊँगा तो यहाँ पे सारा लिख के दूंगा ना, नोट्स में थोड़ा यहाँ पे छोड़ दूंगा, नोट्स में सब कुछ यहाँ पे लिखा होगा। जो मैंने मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई कराया तो यहाँ पे जो प्लस हो रहा है, जो माइनस हो रहा है, यहाँ पे सब लिखा होगा। फिर इज इक्वल्स टू ये हमारा आंसर आया। नोट्स आपको कहाँ मिलेंगे? ये वाली वेबसाइट पे W W W dot Subject dot in, कहीं भी स्पेस मत देना, सेम टू सेम यही चीज़ टाइप करना। तो एक Website खुलेगी, Website में ना राइट साइड पे मेन्यू लिखा होगा। जब Website खुल जाएगी ना, राइट साइड पे मेन्यू लिखा होगा, उस पर क्लिक कर देना तो एक लिस्ट खुल जाएगी। उसमें एक ऑप्शन होगा NCERT, NCERT solutions of class twelfth, उस पर क्लिक कर देना, आपको सारे मेरे ये नोट्स मिल जाएंगे। तो ठीक है, हमारा ए बी तो निकल गया था। अब हमें निकालना क्या है, ए बी का इन्वर्स निकालना है। ए बी का इन्वर्स, ए बी का इन्वर्स का फॉर्मूला क्या होगा, is equals to one by determinant of A B into adjoint of A B. निकाल दो, सबसे पहले डिटर्मिनेंट ऑफ ए बी निकाल देंगे, इज इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, sixty one into sixty seven, भाई सब कैलकुलेशन कराएगा तगड़ी है, minus forty seven into eighty seven. जो भी आंसर आएगा वो हमारा डिटर्मिनेंट ऑफ ए बी हो गया। ठीक है, then adjoint of A B क्या आ जाएगा, adjoint of A B is equal to क्या आ जाएगा, देखो हमारी टू बाय टू वाली मैट्रिक्स है ना, ये हमारा ए बी है, टू बाय टू वाली मैट्रिक्स है, तो इसमें शॉर्टकट वाला तरीका लगा दो, इन दोनों के साइन चेंज कर दो और इन दोनों को आपस में इंटरचेंज कर दो। क्या आ जाएगा, minus eighty seven minus forty seven, दोनों के साइन चेंज कर दिए मैंने, दिख रहा है ना आपको, सही है। Minus eighty seven minus forty seven, then sixty one को ऊपर सिक्सटी सेवन को नीचे ले आओ, दैट्स इट। ये हमारा एडजॉइंट ऑफ ए आ गया। अब क्या करेंगे, जो भी हमारा डिटर्मिनेंट ऑफ ए बी आएगा, रुको यार एक सेकंड कैलकुलेट करके लिख ही देता हूं मैं, ये आ जाएगा फोर जीरो एट सेवन एंड ये आ जाएगा फोर जीरो एट नाइन, तो कितना आ गया, माइनस का टू आ गया। डिटर्मिनेंट ऑफ ए बी हमारा माइनस का टू आ गया। अब क्या करेंगे, इसको डिटर्मिनेंट ऑफ जो ए बी है इसको और इसको इस वाले फॉर्मूले में डाल दो, हमारा आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ए बी का inverse is equals to one by determinant of A B की जगह माइनस टू डाल रहा हूँ, one by minus two into this adjoint of A B sixty one minus का एटी सेवन माइनस का फोर्टी सेवन देन सिक्सटी सेवन। अब इसको अंदर मल्टीप्लाई करा दूंगा तो क्या आ जाएगा, सिक्सटी वन बाय टू माइनस का, देन ये कितना आ जाएगा eighty seven by two, then ये कितना आ जाएगा फोर्टी सेवन बाय टू, देन ये आ जाएगा माइनस का सिक्सटी सेवन बाय टू। अब देख लो जो हमारा B inverse into A inverse आया था, यहाँ पे ये चीज़ थी B inverse into A inverse, तो ये चीज़ और ये चीज़ इक्वल तो आ रही है, देखो ये चीज़ तो हमें प्रूव करानी थी, B inverse into A inverse is equal to होता है ए बी इनवर्स के, तो देख लो सेम आ रहा दोनों, ये चीज़ और ये चीज़ सेम है। दैट्स इट, क्वेश्चन ट्वेल्थ हो गया हमारा कंप्लीट।
अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन थर्टीन। क्वेश्चन थर्टीन क्या कह रहा है? If A is equal to this matrix, show that A square minus five A plus seven I is equal to होता है जीरो मैट्रिक्स के, हेंस फाइंड ए इनवर्स। अब देखो गाइस, यहां से लेके यहां तक क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हमने कितनी बार मैट्रिक्स में किया तो हुआ है। ये चीज हम प्रूव करवाते थे, A square minus five A plus seven I is equal to zero matrix होता है, या यहाँ पे कुछ और इक्वेशन दी होती थी उसको हम शो करवाते थे। ऐसे क्वेश्चन हमने कितनी बार मैट्रिक्स में किए हुए हैं। बहुत इजी पार्ट है ये तो, बस नई चीज क्या है इसमें, ए इनवर्स निकालना। अब हम सीखेंगे इस क्वेश्चन में, जब हमें इक्वेशन दी होती है ना तो उसका यूज करके भी हम ए इनवर्स बहुत इजीली निकाल सकते हैं। सीखेंगे, टेंशन मत लो। सबसे पहले इतना क्वेश्चन करते हैं, इस चीज को is equals to zero matrix prove करवाते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, हमें सेवन आई चाहिए, फाइव ए चाहिए, ए स्क्वायर चाहिए, सब चाहिए ना। सबसे पहले ए स्क्वायर निकाल देते हैं। A into A is equals to क्या आ जाएगा, three one minus one two multiply three one minus one two is equals to क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई करा दो बस इन्हें, nine minus one three plus two then minus three minus two हो जाएगा ये, देन माइनस वन प्लस का फोर हो जाएगा ये, सही है। इज इक्वल्स टू क्या आ गया, eight five minus five three, that's it. ये हमारा ए स्क्वायर आ गया, ए इंटू में A, A square, A square is equals to this eight five minus five three, इतना हमारा आ गया। अब देखो five A plus seven I निकाल दो, क्या आ जाएगा, फाइव ए क्या आ जाएगा, five A is equals to five into में ए से मल्टीप्लाई करा दो, three one minus one two is equals to क्या आ गया, fifteen five minus five ten, ये हमारा फाइव ए आ गया। सेवन आई क्या आ जाएगा, आई क्या हमारा आइडेंटिटी मैट्रिक्स। अब हमारा क्वेश्चन जो है टू बाय टू ऑर्डर का चल रहा है, तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी टू बाय टू ऑर्डर के लिखेंगे हम। One one zero zero seven से मल्टीप्लाई करा दो is equals to seven seven zero zero, इतना हमारा आ गया। किसी को कोई दिक्कत बताओ, अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अब इन तीनों को सेवन आई को, ए स्क्वायर को एंड फाइव ए को यहाँ पे डाल दो, इज इक्वल्स टू देख लेना जीरो मैट्रिक्स ही आएगा, A square minus five A plus seven I, ये निकालो। ए स्क्वायर क्या है हमारा, ये आठ पाँच माइनस पाँच थ्री, आधी हिंदी आधी इंग्लिश, आठ पाँच माइनस पाँच थ्री माइनस फाइव ए क्या था हमारा ये, fifteen five minus five ten, देन प्लस का seven i, seven seven zero zero निकाल दो, इज इक्वल्स टू देखो क्या आएगा, आठ और सात, ऐसे करो ना, पेंसिल कहाँ गई, ये रही, eight seven fifteen, fifteen minus fifteen zero, then five five और इसको ऐड करो सबको, five minus five zero, zero plus zero zero, then इस पे आ जाओ, माइनस फाइव, इसको और इसको, इन सबको कराओ, minus five minus minus five, तो माइनस फाइव प्लस फाइव हो जाएगा, तो ये और ये कट गया हमारा, और इधर जीरो ही है तो ये हमारा जीरो आ गया, दैट्स इट। इसके बाद आओ इस पे, इस पे और इस पे, माइनस का टेन प्लस सेवन माइनस का three minus three plus three zero हो जाएगा। देखो ना, थ्री प्लस सेवन ऐसे कर लो, three plus seven ten, ten में से माइनस करा देंगे टेन को, zero, that's it, zero matrix आ गई। इतना हमारा प्रूव हो गया, इतनी चीज। यहाँ तक तो हम कितने सारे क्वेश्चन करते हुए आ रहे हैं मैट्रिक्स में, ये तो किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। अब हम सीखते हैं ए इनवर्स निकालना इक्वेशन का यूज करके। देखना बहुत ज्यादा इजी मेथड है, अच्छे से समझाऊंगा। जैसे हमारी इक्वेशन है ये a square minus five a plus seven i is equals to zero matrix, ये हमारी इक्वेशन है। अब बताओ मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, a square minus five a is equals to, ये जो सेवन आई है इसको इस साइड ले जाता हूँ तो माइनस का सेवन आई बन जाएगा। जो हमारी नॉर्मल मैथमेटिक्स होती है उसमें जो इक्वेशन नहीं होती थी अलजेब्रा में ऐसे, उसमें भी तो हम ऐसे ही करते थे, x square minus five x plus seven is equals to zero होता था जैसे हमारा। तो इस सेवन को अगर मुझे इस साइड लेके जाना है तो हम ऐसे कर लेते थे, x square minus five x is equals to seven इस साइड जाएगा तो माइनस का सेवन हो जाएगा, ऐसे नहीं लिख लेते थे हम। तो इधर भी हमने ये किया। अब कई बच्चे कहेंगे सर यहाँ पे तो ये जीरो मैट्रिक्स है और ये तो जीरो है, तो ऐसे थोड़ा होगा यहाँ पे मैट्रिक्स में। अरे आंसर तो सेम ही आएगा यारो। देखो ये हमारी जीरो मैट्रिक्स है, मैंने जैसे जीरो मैट्रिक्स लिख दी। अब मैं क्या कर रहा हूँ, सेवन आई को इस साइड लेके जा रहा हूँ ना, तो क्या हो जाएगा, माइनस का सेवन आई हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा ना। इज इक्वल्स टू के इस साइड मेरा जीरो मैट्रिक्स है और सेवन आई को इस साइड लेके जा रहा हूँ तो माइनस का सेवन आई हो जाएगा, माइनस का सेवन और फिर आई, आई की जगह मैं आइडेंटिटी मैट्रिक्स लिख देता हूँ डायरेक्ट, सही है। माइनस सेवन आई हो गया, सेवन का अंदर मल्टीप्लाई करा दूंगा तो क्या आ जाएगा, ये सेवन बन जाएगा और ये भी सेवन बन जाएगा, समझ आ गया ना। अब देखो इन दोनों को सॉल्व कर दो, हमें हमारा माइनस का सेवन आई ही मिल जाएगा।
क्या आ जाएगा देखो, ज़ीरो माइनस सेवन माइनस का seven, zero minus zero zero, zero minus zero zero, zero minus seven minus का सेवन। तो देख लो इसमें से अगर मैं माइनस सेवन कॉमन ले लूँ तो मेरा माइनस सेवन ही बन रहा है। माइनस सेवन मैंने कॉमन लिया, क्या आ जाएगा वन वन ज़ीरो ज़ीरो, तो इज इक्वल्स टू क्या आ गया माइनस सेवन आई तो आ गया। तो बात सेम ही रहती है, चाहे हमारी अलजेब्रा वाली इक्वेशन हो चाहे मैट्रिक्स वाली इक्वेशन हो, कंसेप्ट सेम ही रहता है दोनों का। अब देखो यहाँ तक तो हमारा हो गया, इतना तो सबको समझ आ गया ना। सेवन आई को मैं इस साइड ले गया, माइनस सेवन आई बन गया। अब हम इस स्टेप के बाद क्या करते हैं, इक्वेशन में जब भी हमें इन्वर्स निकालना है, इस स्टेप के बाद हम क्या करते हैं, बोथ साइड ए इनवर्स का मल्टीप्लाई करा देते हैं। दोनों साइड ए इनवर्स का मल्टीप्लाई कराओ, देखो क्या आएगा, अभी आपको फायदा पता लगेगा इसका। A square minus five A into में A inverse is equals to minus seven I into A inverse. अब याद करो मैंने आपको दो तीन कंसेप्ट बताए हुए हैं। पहला कंसेप्ट क्या है, A into A inverse is equals to क्या आता है, हमेशा हमारा आई आता है। ये वाला कंसेप्ट मैंने आपको क्वेश्चन इलेवेंथ के एंड में पूरा अच्छे से समझाया। ये वाली चीज मैंने आपको बताई थी पूरे अच्छे से क्वेश्चन इलेवेंथ के एंड में कि हमारा ए इंटू में A inverse is equals to I कैसे आता है, ये सब मैंने आपको अच्छे से बताया हुआ है, ये आपको सबको पता है। और ये भी पता है आपको, अगर मैं किसी भी मैट्रिक्स का आई से मल्टीप्लाई कराता हूँ तो हमारा क्या आता है, ए आता है। ये चीज भी सबको पता है। किसी भी मैट्रिक्स का जब मैं आई में मल्टीप्लाई कराऊंगा तो ऑब्वियसली वही वाली मैट्रिक्स हमारा आंसर आ जाएगी। जैसे मेरी एम मैट्रिक्स होती कोई, उसका मैं आई से मल्टीप्लाई कराता तो इज इक्वल्स टू क्या आ जाता, एम आ जाता। अब सिमिलरली अगर मैं ए इनवर्स का आई से मल्टीप्लाई कराता तो मेरा क्या आ जाएगा, हमारी ए इनवर्स भी तो एक मैट्रिक्स ही होती है, जो आंसर आता है ए इनवर्स का वो भी तो हमारी एक मैट्रिक्स ही होती है। तो इस वाली मैट्रिक्स का मैं आई में मल्टीप्लाई करा रहा हूँ तो यही वाली मैट्रिक्स हमारा आंसर आ जाएगा। इट मीन्स ए इनवर्स हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये सब याद रखना, यहाँ पे हम यूज करेंगे सारे कंसेप्ट। ए इनवर्स इंटू में I is equal to A inverse होता है, this thing is equal to this thing होती है, ये सब याद रखना। आप सबको तो अब तक ये सब याद होना चाहिए, इतने क्वेश्चन कर लिए हमने मैट्रिक्स के, डिटर्मिनेंट्स के, तो अब तक तो एक एक चीज अच्छे से दिमाग में बैठी होनी चाहिए। अब हम क्या करेंगे, देखो ए इनवर्स का अंदर मल्टीप्लाई करा दो, क्या आ जाएगा, A square into A inverse minus five A into A inverse. इतना तो सबको समझ आ गया, is equals to minus seven. अब यहाँ पे देखो ए इनवर्स इंटू आई है, आई इंटू ए इनवर्स लिखो चाहे ए इनवर्स इंटू आई लिखो, बात सेम ही रहती है। ए इनवर्स इंटू में आई है तो देखो ए इनवर्स इंटू में आई, ए इनवर्स आ रहा है हमारा।
आई को ऐसे समझा करो कि वन आई, वन का किसी के साथ भी मल्टीप्लाई कराओ आंसर तो वही आता है। आंसर क्या आ जाएगा हमारा फाइव। वन का अगर मैं टेन के साथ मल्टीप्लाई कराऊं तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा टेन। वन का मैं ए इनवर्स के साथ मल्टीप्लाई करा रहा हूँ तो मेरा आंसर क्या आएगा ए इनवर्स। ऐसे समझा करो, पर असली में इसको वन मत समझ लेना कहीं, ये मैट्रिक्स का आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, ये वन वन जीरो जीरो ऐसे है ये, ठीक है। ये हमारा माइनस सेवन ए इनवर्स आ गया। अब यहाँ पे देखो ए स्क्वायर है, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ए इंटू में ए, ए स्क्वायर को मैंने खोल के लिख दिया, ए इंटू में ए, देन इंटू में ए इनवर्स ऐसे कैसे लिखा माइनस फाइव। अभी मैं आपको बताता हूँ मैंने ऐसा क्यों किया, ठीक है। यहाँ पे ए स्क्वायर को खोला क्यों है बता रहा हूँ एक सेकंड। ए इंटू में ए इनवर्स देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए इंटू में ए इनवर्स आई हमारा, यहाँ पे आई लगा देंगे is equal to minus seven A inverse. अब देखो ए इंटू में ए इनवर्स इधर भी हमारा आई बन जाएगा, इसलिए मैंने इसको खोल दिया था, ए इंटू में ए कर दिया था इसको, ए इंटू में ए इनवर्स हमारा आई बन गया। तो क्या आ गया A I minus five I is equal to minus seven A inverse. इतना सबको समझ आ गया ना। ए आई हमारा क्या होता है, ए इंटू में आई ए होता है हमारा, देख लो ए माइनस फाइव इंटू में आई, अब फाइव मत लिख देना क्योंकि हमारा जब भी मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई कराते हैं ना आई में तो हमारा वो वाली मैट्रिक्स आंसर आती है। जब हम फाइव का आई में मल्टीप्लाई कराएंगे तो हमारा ये आंसर आएगा ना, फाइव इंटू में आई का जब हम मल्टीप्लाई कराएंगे फाइव फाइव जीरो जीरो तो हमारा आंसर ये आता है। तो इसको कभी भी ये मत लिख देना फाइव इंटू में आई फाइव मत लिख देना इसको, फाइव आई ही लिखेंगे हम इसको, is equal to minus seven A inverse. अब देखो यहाँ से हमारा ए इनवर्स निकल गया, ये फायदा हुआ। कैसे निकल गया, ए इनवर्स को इस साइड ऐसे कैसे रखो, माइनस सेवन को इस साइड ले जाओ, माइनस सेवन को मैं इधर लेके जाऊंगा तो क्या हो जाएगा वन बाय माइनस सेवन, और ये चीज ऐसे कैसी A minus five I is equal to क्या आ गया हमारा ए इनवर्स, दैट्स इट। अब क्या करेंगे हम, ए की वैल्यू डाल दो यहाँ पे, जो हमारी ए वाली मैट्रिक्स है ये ए वाली मैट्रिक्स डाल दो यहाँ पे, one by minus seven A वाली मैट्रिक्स आ जाएगी यहाँ पे, और यहाँ पे ब्रैकेट एक और लगा दो चाहे। ए वाली मैट्रिक्स क्या है three one minus one two, three one minus one two, then minus करा दो उसको फाइव आई, फाइव आई मतलब ये आ जाएगा, ये हमारा फाइव आई है, देखो ना अभी यहाँ पे तो किया मैंने five I, then is equal to क्या है हमारा ये ए इनवर्स है, इसको बस सॉल्व कर दो। इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा, ये इज इक्वल्स टू का साइन है, ये इज इक्वल्स टू क्या आ जाएगा वन बाय माइनस सेवन ऐसे कैसे रखा, इसको सॉल्व कर दो, three minus five minus two, one minus zero one, minus one minus zero minus one, two minus five minus का थ्री, इतना हमारा आ गया, ये हमारा ए इनवर्स आ गया। अब आप चाहो तो यहाँ पे भी छोड़ दो तो भी हंड्रेड परसेंट राइट आंसर है हमारा, और अगर आपको बुक के पीछे से आंसर मिलाना है तो बुक वालों ने क्या किया, इस जो माइनस है ना ये वाला माइनस, इसको अंदर मल्टीप्लाई करा दिया, ऐसे कर दिया। वन बाय सेवन ऐसे कैसे रखा, इसको टू बना दिया, ये माइनस वन, ये वन हो गया, ये थ्री हो गया, माइनस का सारे एलिमेंट के साथ मल्टीप्लाई करा दिया, is equal to A inverse आ गया। आप चाहो ऐसे कर दो, यहाँ तक छोड़ दो तो भी हंड्रेड परसेंट राइट है, आप चाहो यहाँ पे छोड़ो तो भी हंड्रेड परसेंट राइट है, बात एक ही है, हम यहाँ पे छोड़ देंगे। दैट्स इट, क्वेश्चन थर्टीन हो गया कंप्लीट। अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन फोर्टीन। क्वेश्चन फोर्टीन क्या कह रहा है? For the matrix A is equals to this, find the numbers A and B such that this is equals to zero matrix. हमें क्वेश्चन में ये कोई मैट्रिक्स दी हुई है ए, एंड हमें कह रहा है ए एंड बी की वैल्यू निकाल दो हमें, और ये इक्वेशन गिवन है। अब देखो इस क्वेश्चन को करने के ना गाइस दो तरीके हैं। पहला तरीका कौन सा है, जैसे हम मैट्रिक्स वाले चैप्टर में करते थे, ए स्क्वायर निकाल दो, फिर जो हमारा ए वाली मैट्रिक्स है उसमें ए का मल्टीप्लाई करा दो, इस वाले ए का, स्मॉल ए का, फिर जो हमारी आइडेंटिटी मैट्रिक्स है उसमें बी का मल्टीप्लाई करा दो, फिर इज इक्वल्स टू उसको लिख दो जीरो मैट्रिक्स के, फिर उनको इक्वेट करवा दो, तो हमारी ए एंड बी की वैल्यू आ जाएगी। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका है इनवर्स वाला तरीका। मैं आपको दोनों तरीके से करवा देता हूँ। पहला वाला तरीका बहुत ईजी होता है, जो मैट्रिक्स वाला तरीका है ना वो ईजी होता है बहुत ज्यादा। देखो सबसे पहले हम ए स्क्वायर निकाल देते हैं। ए हमें ये गिवन है, ए इंटू ए निकाल दो, is equals to three two one one multiply three two one one, इनको मल्टीप्लाई कराओ, क्या आ जाएगा nine plus two, six plus two, then ये आ जाएगा थ्री प्लस वन, देन आ जाएगा टू प्लस वन, सही है। देन इज इक्वल्स टू कितना आ गया है इलेवन एट फोर थ्री, ये हमारा ए स्क्वायर आ गया। A square is equals to this eleven eight four three. अब अगर मैं ये निकालूंगा ए इंटू में दिस मैट्रिक्स, क्या आ जाएगा ए इंटू में ए इज इक्वल्स टू क्या आएगा, बिग ए हमें ये गिवन है, हमारी मैट्रिक्स है ना बिग ए वाली, कैपिटल लेटर ए वाली, three two one one is equals to क्या आ जाएगा three A two A A and A, ये आ गया। ए का मैंने सारे एलिमेंट्स में मल्टीप्लाई करा दिया तो ये चीज हमारी आ गई। अब सिमिलरली बी आई निकाल दो, आई हम क्या लेंगे टू बाय टू ऑर्डर का, क्योंकि क्वेश्चन हमारा टू बाय टू ऑर्डर का चल रहा है, तो आई भी हम टू बाय टू ऑर्डर वाली मैट्रिक्स ले लेते हैं, identity matrix is equal to क्या आ गया बी जीरो जीरो बी, अब इन तीनों को हमारी इक्वेशन में डाल दो, ए स्क्वायर को, इसको और इसको इस इक्वेशन में डाल दो। इक्वेशन क्या गिवन है हमें? A square plus A into A plus B I is equal to zero matrix. अब यहाँ पे सारी वैल्यू डाल दोगे, हमारा आंसर आ जाएगा, ए एंड बी की वैल्यू आ जाएगी, देख लेना। ए स्क्वायर क्या है हमारा? Eleven eight four three plus three A two A A A plus B I हमारा ये है is equals to zero matrix. Zero matrix को भी लिख देते हैं। अब इन सबको ऐड कराओगे तो क्या आ जाएगा? इन तीनों को ऐड करा दो, three A plus B plus eleven आ जाएगा एक तो, three A plus B plus eleven is equals to zero, या जीरो बाद में लिखते हैं, पहले इन सबको ऐड करा लेते हैं ना, इन सबको ऐड कराओ, two A plus eight plus zero, तो यहाँ पे two A plus eight plus zero आ जाएगा। जीरो चाहे लिखो चाहे ना लिखो, बात तो एक ही है। Four plus A plus zero, four plus A plus ये वाला जीरो एंड यहाँ पे इलेवन आएगा, ये इलेवन था ना, three A plus eleven plus B, ये वाली चीज यहाँ पे आएगी ना, four plus A plus zero, then three plus A plus B, three plus A plus B is equals to zero matrix. अब दोनों मैट्रिक्स इक्वल है तो दोनों के कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स भी इक्वल होंगे, ये इज इक्वल्स टू ये, ये इज इक्वल्स टू ये, ये इज इक्वल्स टू ये एंड ये इज इक्वल्स टू ये। तो लिख दो, बस इनको सॉल्व कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। सही आ रहा है ना स्क्रीन पे? सही आ रहा है। Three A plus B plus eleven is equals to zero, एक हमारी ये आ गई, एक आ रही है two A plus eight, two A plus eight is equals to zero, ठीक है ना। Three A plus B plus eleven is equals to zero, two A plus eight is equals to zero. अब लिख रहा हूँ four plus A is equals to zero, four plus A is equals to zero. अब लिख रहा हूँ three A plus A, three A कैसे आ गया यार, इस क्वेश्चन में गलतियां बहुत हो रही है, चक्कर क्या हो गया। थ्री प्लस ए, यार थ्री ए थोड़ा आएगा, three plus A plus B ये आएगा, क्या हो गया भाई इस क्वेश्चन में। Three plus A plus B is equal to zero, that's it. अब इनसे ए एंड बी की वैल्यू निकाल दो, क्या आ जाएगी। जैसे देखो यहां से मुझे डायरेक्ट मिल रही है ए की value, A is equal to minus four, इससे A is equal to minus four, देखो इससे भी मेरी A is equal to minus four ही मिल रही है।
सही है। अब ए की वैल्यू को कहीं भी डाल दो, बी की वैल्यू आ जाएगी, यहाँ पे डाल देते हैं, डाल दो, put A is equal to minus four in, इसको जैसे इक्वेशन को नाम दे दो कुछ, क्या नाम दे दें, फोर नाम दे दें इसको, इन फोर्थ इक्वेशन क्या हो जाएगा, three plus A plus B is equal to zero, then three minus four, A की जगह माइनस फोर डाल दिया मैंने, plus B is equal to zero, B की वैल्यू क्या आ गई, B is equal to one, that's it. A की value minus four, B is equal to one, ये हमारा आंसर। एक तरीका तो ये है, ये वाला तरीका बहुत ज़्यादा ईजी है। अगर आप कहते हो तो मैं आपको इन्वर्स वाला तरीका भी करा देता हूँ। चलो यार करा ही देता हूँ, दो मिनट लगेंगे। जैसे हमने क्वेश्चन थर्टीन किया था ना, वैसे ही करना है इन्वर्स वाले तरीके से। जैसे देखो हमारी इक्वेशन ये गिवन है, A square plus this B I is equals to zero matrix, ये हमें गिवन है। बी आई को मैं इस साइड ले जाता हूँ, जैसे क्वेश्चन थर्टीन किया था वैसे ही कर रहा हूँ मैं। ए इनवर्स की वैल्यू निकाल रहा हूँ, क्या आ जाएगा, A square plus this is equals to, हमेशा आई वाला पार्ट इधर भेजना है, ये चीज ध्यान रख लेना। जो हमारा आई वाला पार्ट होगा ना, आइडेंटिटी मैट्रिक्स वाला पार्ट, उसको हमेशा इधर भेजना है। यहाँ प्लस बी आई है तो इधर जाके माइनस बी आई हो जाएगा ये, ठीक है। अब मल्टीप्लाई करा दो, multiply both side by A inverse करवा दो, क्या आ जाएगा, A square plus A into A, A inverse is equals to minus B I A inverse. अब इनको खोल दो, ए स्क्वायर को मैं ए इंटू ए लिख रहा हूँ, ए इनवर्स का मल्टीप्लाई कराऊंगा यहाँ पे तो ए इनवर्स बन जाएगा ऐसे, then plus A into A, A inverse अंदर multiply is equals to minus B A inverse into I क्या हो जाएगा, किसी भी मैट्रिक्स का आई में मल्टीप्लाई कराओ वही वाली मैट्रिक्स आंसर आ जाता है हमारा। तो यहाँ पे A inverse into I, A inverse ही आ जाएगा, दैट्स इट। ऐसे सिमिलरली यहाँ पे देखो ए इंटू ए इनवर्स क्या होता है, ये चीज हमारी आई होती है, मैंने आपको बताया हुआ है। A into A inverse is equal to हमारा आई होता है। ऐसे ही ये भी हमारा आई हो जाएगा, लिख दो यहाँ पे A I plus A I is equal to minus B A inverse, इतना तो हो गया। ए आई क्या होता है हमारा, किसी भी मैट्रिक्स में आई का मल्टीप्लाई कराओ वही वाली मैट्रिक्स हमारा आंसर आ जाता है, तो ये ए हो गया। ए प्लस ये ए आई ऐसे का ऐसे ही रहेगा, क्योंकि ये हमारी मैट्रिक्स नहीं है, ये हमारा कोई नंबर है, ये हमारा कोई नंबर है ना, देखो यहाँ पे हमारा कोई नंबर आंसर आया था माइनस फोर, और बी भी हमारा कोई नंबर है, क्वेश्चन में बोला हुआ है नंबर ए एंड बी, तो हम इसको ऐसे नहीं लिखेंगे कि A into I is equal to A लिख दो, ऐसे नहीं लिख सकते हम, क्योंकि जब हम ए इंटू आई कराएंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, one one zero zero is equal to हमारा ये आंसर आ जाएगा ए ए जीरो जीरो।
ये आंसर आएगा। तो इसको ऐसे कैसे लिखना पड़ेगा हमें, A I is equals to minus B A inverse. अब यहाँ से ए इनवर्स की वैल्यू निकाल दो, ये हमारा ए इनवर्स आ गया। ए इनवर्स ऐसे कैसे रखा, माइनस बी को इधर भेज देंगे नीचे, तो क्या हो जाएगा वन बाय माइनस बी और इंटू में ए प्लस ए आई ऐसे कैसे, ठीक है ना। बस ये माइनस बी को मैंने इस साइड नीचे भेज दिया तो ये वन बाय माइनस बी बन गया, then A plus A I ऐसे कैसी, ये हमारा ए इनवर्स आ गया। अब देखो मुझे ए एंड बी की वैल्यू निकालनी है। ए एंड बी की वैल्यू निकालने के लिए मुझे ये चीज भी तो पता होनी चाहिए, तभी तो मैं इस चीज को पूरे को इसके इक्वल रख के आंसर निकालूंगा। मुझे ये चीज पता भी तो होनी चाहिए ए इनवर्स। तो सबसे पहले ए इनवर्स निकाल लेते हैं। ए इनवर्स हम इजी वाले तरीके से कैसे निकालते थे, याद करो ना। ये हमारा इजी वाला तरीका था, A inverse is equal to one by determinant of A into adjoint A. ऐसे कर लेते थे हम। सबसे पहले डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल दो, क्या हो जाएगा one into three, three minus two is equal to one, ये हमारा डिटर्मिनेंट ऑफ ए आ गया। एडजॉइंट ऑफ ए क्या आ जाएगा, हमें निकालना आता है। इन दोनों का साइन चेंज कर दो, इन दोनों को इंटरचेंज कर दो, ये हमारा एडजॉइंट ऑफ ए आ जाएगा। Adjoint of A is equal to क्या आ जाएगा, इन दोनों के साइन चेंज करेंगे, माइनस टू माइनस वन, और इन दोनों को आपस में इंटरचेंज कर दो, वन थ्री, दैट्स इट, ये हमारा एडजॉइंट आ गया। इन दोनों को यहाँ पे डाल दो, A inverse is equals to one by one, adjoint क्या है हमारा ये one minus two minus one three, that's it, ये हमारा ए इनवर्स आ गया। अब वन बाय वन लिखो चाहे ना लिखो, बात तो एक ही है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा ये ए इनवर्स आया है इन दोनों को इक्वेट करवा दो, क्या आ जाएगा, देखो ये ए इनवर्स की जगह मैं ये वाली मैट्रिक्स लिख रहा हूँ, one minus two minus one three, ठीक है, यहाँ पे कर रहा हूँ, चलो यहाँ पे, यहाँ पे करवा देता हूँ मैं आपको। ए इनवर्स की जगह ये वाली मैट्रिक्स लिख रहा हूँ, one minus two minus one three is equals to one by minus B, ठीक है। अब ए की जगह ए वाली मैट्रिक्स लिख दो, जो ए की मैट्रिक्स है, three two one one, three two one one, then plus A into में आई, ए इंटू में आई मैंने अभी आपको करा के दिखाया, ये आएगा, लिख दो ये डायरेक्ट, ठीक है। देन इन दोनों को ऐड कराओगे क्या आ जाएगा हमारा, वन बाय माइनस बी ऐसे कैसे रखा, इन दोनों को ऐड कराओ, three plus A, two plus zero two हो गया, वन प्लस जीरो वन ही रहेगा, वन प्लस ए आ जाएगा, ये इतना हमारा आ गया, इज इक्वल्स टू ये वाली मैट्रिक्स चल रही है। अब ये माइनस वन बाय बी को अंदर मल्टीप्लाई करा दो मैट्रिक्स में, हर एक एलिमेंट के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्या आ जाएगा is equals to थ्री प्लस ए, ये माइनस थ्री हो जाएगा, माइनस ए हो जाएगा, जब माइनस का अंदर मल्टीप्लाई कराएँगे तो माइनस थ्री माइनस ए हो जाएगा, अपॉन में बी आ जाएगा। देन ये क्या आ जाएगा, माइनस टू बाई बी आ जाएगा ये। देन ये क्या आ जाएगा, माइनस वन बाई बी आ जाएगा ये। देन बचा क्या हमारा वन प्लस ए, ये हो जाएगा minus one minus A upon में बी, इतना हमारा आ गया। अब देखो जो हमारी ये मैट्रिक्स आई है इधर जो चल रही थी one minus two minus one three, इन दोनों को इक्वेट करा दो, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स इक्वल होंगे ना, ये चीज इसके इक्वल होगी, minus two by B minus two के इक्वल होगा, minus one minus one by B के इक्वल होगा। यहाँ से हमारी ए एंड बी की वैल्यू मिल जाएगी हमें। करा देता हूँ, चलो एक सेकंड लगेगा यार। देखो जैसे माइनस वन बाय बी है, इसको इससे इक्वेट करा देता हूँ, मुझे आसानी से बी की वैल्यू मिल रही है। Minus one by B is equal to minus one, minus से minus cancel, B is equal to क्या आ गया वन, बी की वैल्यू वन आ गई। अब सिमिलरली और किसी को इक्वेट करा दो, जैसे मैं minus one minus A upon में बी को इससे इक्वेट करा देता हूँ, जिसको मर्जी करा दो जिसमें ए आ रहा हो, क्योंकि हमें ए की वैल्यू निकालनी है ना। चाहे minus one minus A upon में b is equal to three को इक्वेट करा दो, चाहे minus three minus A upon में b is equal to one है, इसको इक्वेट करा दो। यहाँ पे हम क्या करेंगे, चाहे इसमें बी की वैल्यू डाल दो, चाहे इसमें बी की वैल्यू डाल दो, हमारी ए की वैल्यू आ जाएगी। इसमें डाल देते हैं, मेरे को ये इजी लग रहा है। Minus one minus A upon में बी की वैल्यू वन है इज इक्वल टू थ्री, क्या आंसर आ जाएगा, माइनस ए को राइट साइड भेज दो, थ्री इस साइड आ जाएगा, minus one minus three is equal to plus का ए, आंसर हमारा आ गया माइनस फोर, ए की value minus four, that's it. Same ही आई है देखो, A is equal to minus four, B is equal to one, यहाँ भी हमारा यही आया था, A is equal to minus four, B is equal to one. तो जैसे आपका मन चाहे वैसे कर सकते हो, दोनों तरीके ईजी है मेरे हिसाब से, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो क्वेश्चन फोर्टीन हो गया हमारा कंप्लीट।